भारत के सबसे रुमान चक गेमिंग प्लाटफॉर्म विंजो पर हैं 70 से भी ज्यादा गेम्स तो खेलो अपने मन पसंद गेम्स और रोज जीतो करोडो के नाम डाउनलोड नाउ प्रॉम विंजोगेम्स डाट कॉम पूरे देश के साथ साथ राजधानी दिल्ली में भी कोरोणा का कहर लगातार जारी है और हर बीटे दिनों के साथ कोरोणा रिकॉर्ड तोड़े जा रहा है स्थिती अब ऐसी हो गई है कि वेक्सीन के दोनों डोज लगवा चुके लोग भी कोरोणा की चपेट में आ रहे है राजधानी दिल्ली के गंगराम हॉस्पिटल में 37 डॉक्टरों के पॉजटिव आने के बाद अब दिल्ली एम्स के 35 डॉक्टर कोरोणा पॉजटिव हो गए है डॉक्टरों के कोरोना पॉजिटिव होने के बाद से राजधानी भर के स्वास्ते महकमे में हडकंब मच गया है अचानक एम्स के इतने डॉक्टरों के कोरोना पॉजिटिव आने के बाद कोरोना के खिलाफ लड़ाई पर भी असर पड़ना तैम आना जा रहा है राजधानी में कोरोना की भयावे स्थिती को देखते हुए अब केजरीवाल सरकार हरकत में आ गई है सूत्रों के मुताबिक मुख्यमंत्री ने खुद अस्पताल और स्वास्ते कर्मियों की स्थिती का जायजा लेना शुरू कर दिया है अगर दिल्ली में कोरोना के आँकड़े की बात करें तो पिछले 5 दिनों के आँकड़े बताते हैं कि दिल्ली भी मुंबई की रा पर निकल पड़ी है दिली में पिछले 5 दिनों के कोरोना के नए मामले, 4 अप्रेल को 4,033 नए मामले सामने आए जोकी एम्स और गंगराम होस्पिटल से थे, इनमें 5 अप्रेल को 3,548 मामले सामने आए, 6 अप्रेल को 5,100 मामले सामने आए, 7 अप्रेल को 5,506 नए मामले सामने आए, वही 8 अप्रे में मौतों की संख्या भी तेजी से बढ़ रही है अगर दिली में पिछले 5 दिनों में कोरुना से मौत की बात करें तो 4 अप्रेल को 21 मौते दर्ज हुई वही 5 अप्रेल को 15 मौते 6 अप्रेल को 17 मौते और 7 अप्रेल को 20 मौते दर्ज हुई वही 8 अप्रेल को 24 मौते दर्ज लेकिन फिर भी कोरोना ने दिल्ली में अपनी जगा बना ली है अब दिल्ली वासी को इससे जूजना ही होगा और सामना करना होगा क्योंकि कोरोना ने तो वैक्सीन की दीवार भी तोड़ दी है मतलब ये कि सिर्फ वैक्सीन लगा लेना कोरोना से बचाव की गैरंटी नहीं हो सकती ब्यूरी रिपोर्ट दिली तक